नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं इस YouTube video tutorial में, जहां हम सीखते हैं Excel V B A macro power programming. तो आज का हमारा टॉपिक है, बहुत ही एक अच्छा टॉपिक है, एक जेन्युइन प्रॉब्लम है। करीब दोपहर में मुझे हमारे एक स्टूडेंट विजय महार ने कॉल किया था बदरपुर से। उन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि उनके साथ प्रॉब्लम क्या है कि वो एक सीट है, इस सीट पे चाहते हैं कि वो आईडी लिखे, आईडी लिखे जैसे एंटर मारे, इसके सामने जिस समय एंटर मारा गया उसका दिन और टाइम यहाँ पे आ जाना चाहिए। तो इसके लिए उन्होंने टुडे का फॉर्मूला, now का फॉर्मूला वगैरह इस्तेमाल किया था, बट वो सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि ये रियल टाइम प्रॉब्लम नहीं है। वो अब जब वो हर दिन सेम होगा, अगर मैं यहाँ पे टुडे का समय रखूंगा तो हर दिन टुडे सेम ही आएगा। तो यहाँ पे ये फॉर्मूला फिट नहीं हो रहा है। तो ये कैसे होगा? ये रियल टाइम प्रॉब्लम है, रियल टाइम इवेंट है, इसके लिए हम इवेंट मैक्रो इस्तेमाल करते हैं। तो क्या मैक्रो इस्तेमाल करेंगे? तो इसके लिए हम जाएंगे सीट पे, राइट क्लिक करेंगे एंड व्यू कोड पे जाएंगे और राइट क्लिक करके वर्कशीट सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे सिलेक्शन चेंज आएगा और हम यहाँ पे चेंज ले लेंगे। देखिए, मैं चाहता हूँ कि जब यहाँ कोई चेंज करे तो प्रॉब्लम क्या है कि अगर हमने यहाँ पे चेंज किया तो एक इवेंट हुई, इसके अंदर का कोड रन हुआ, लेकिन कोड क्या कर रहा है कि इन दोनों पे चेंज हो रहा है, तो ये भी एक इवेंट होता है। दूसरा कि एंटर हम कहाँ पे चेंज हुआ है, how can identify कि कहाँ पे चेंज हुआ है। तो एक्टिव मान लो कि किसी ने यहाँ पे लिख के एंटर मारेगा तो हम समझ सकते हैं हाँ जहाँ पे एंटर मारा था कर्सर ऊपर हो सकता है, लेकिन वो एंटर मारने के बाद और टैब भी तो कर सकता है या कहीं क्लिक भी तो कर सकता है ना। तो ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसकी सॉल्यूशंस के लिए सबसे पहले ऊपर में हम एक ग्लोबल वेरिएबल लेंगे, हम बोलेंगे dim r as a range, और फिर हम सिलेक्शन चेंज में करेंगे कि set r equal to set r equal to हम कर देंगे एक्टिव सेल, यहां हो गया। एंड दूसरी यहां पे हम करेंगे, मैं चाहता हूं सिर्फ कॉलम ए में हो, तो यहां कंडीशन लगेगा। कंडीशन से पहले मुझे देना पड़ेगा कि एप्लीकेशंस, ताकि वो अनस्टॉपेबल लूप ना हो, चेंज के अंदर चेंज वाले जो मेथड में बताया वो ना हो। तो यहां पे करेंगे हम enable events equal to false, मैंने इवेंट्स को फॉल्स कर दिया। और फिर हम यहाँ पे क्राइटेरिया देते हैं कि if If R dot colon equal to one then यहां पे आ जाए R dot offset and zero comma one dot value equal to, हमने डेट डाल दिया तो system डेट आ जाएगा, एंड are dot offset और यहाँ पे zero comma two dot value डाला और यहाँ पे मैंने दे दिया टुडे का फॉर्मूला। लेकिन नहीं नहीं टुडे तो डेट ही होता है, टाइम में कोई फॉर्मूला नहीं होता है, इसलिए हम यहाँ पे फॉर्मेट डालेंगे और फॉर्मेट में हम यहाँ now and comma H slash M slash S कर देंगे और यहाँ पे हम एंड if करते हैं और फिर देंगे कि applications dot enable sorry enable events equal to true. एक प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैं एक माइक्रो में इसको डाल देता हूं। कभी अगर ये वर्क ना करे तो इस माइक्रो को आपको रन करना पड़ेगा। अगर किसी ने मान लो कि error हो गया, कि इवेंट फॉल्स हो गई, error हो गया, तो उस केस में आर के नाम से बना जाता हूं। और ये भी कर सकते हैं कि जब मेरा माइक्रो ओपन हो फाइल वर्कबुक तो यहाँ पे माइक्रो इवेंट्स को एनेबल कर दे। ओके, अब मैं यहाँ पे एंट्री करता हूँ, मैं करता हूँ यहाँ पे आईडी वन एंटर किया। ओके, are नाम से वेरिएबल है तो आर नाम से हम माइक्रो नहीं बना सकते हैं, तो यहाँ पे आर आर कर देते हैं, यहाँ पे स्टॉप करते हैं, यहाँ पे मैंने वन लिखा, एंटर मारा, टाइम आ गया, टू लिखा, थ्री लिखा, फोर लिखा, डेट एंड टाइम आ रहा है। लेकिन मैं कहीं और लिखूं तो इसके आगे नहीं आएगा। फिर जैसे मैं यहां लिखूंगा तो आ जाएगा। कभी ऐसा ना आए तो माइक्रो पे जाके हम इस आर माइक्रो को रन कर लेंगे तो मेरा ये वर्क कर जाएगा। तो हमने एक बार कोड एक बार समझाया, तो हमने कोड क्या लिखा। सबसे पहले हमने एक ग्लोबल वेरिएबल लिया, तो एक ग्लोबल वेरिएबल ताकि हम इसको माइक्रो के दो माइक्रो में इसको यूज करें। जब आप एक ही वेरिएबल्स को दो या दो से ज्यादा माइक्रो में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसको ग्लोबल वेरिएबल लेना पड़ता है ताकि ये टेम्पोरली ना परमानेंट हो। उसके बाद मैंने इवेंट को फॉल्स किया ताकि मेरा वो चैन ना बने, चेंज के बाद चेंज चेंज के बाद वो हैंग ना हो। उसके बाद कंडीशन दिया है कि जहां हम चेंज करना चाहते हैं, मतलब कि जो सिलेक्शन ने एक्टिव cell पे जो स्टोर किया है आर पे, जहां पे हमने क्लिक किया, जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, हमने यहाँ पे क्लिक किया तो इसकी लोकेशन ए नाइन ए नाइन को इसने आर पे सेट कर देगा।
फिर चेक करूंगा कि जो सेट हुआ है ए नाइन जहां पे क्लिक हुआ है क्या कॉलम पहला है, पहला कॉलम है तो उसकी ऑफसेट कॉमा वन मतलब कि उसकी अगली वैल्यू में अगली सेल में एक वैल्यू डाल दो। फिर ऑफसेट कॉमा टू उसकी अगली की अगली सेल में जो है डेट डाल दो, टाइम डाल दो, डेट इसके लिए एंड टाइम इसके लिए, और फिर इवेंट को ट्रू करो ताकि वैल्यू को दिखे। बस सिंपल सा लॉजिक हमने बनाया। तो ये इस काम को हमने किया, इस काम को करने से हमारा प्रॉब्लम सॉल्यूशंस में बदल गया। तो आप भी इस तरह की चीजें कर सकते हो अगर आपके पास वीबीए मैक्रो का नॉलेज हो तो। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस को जो भी हम अपलोड करें तो आपकी information यूट्यूब के होम पेज पे या फिर मेलिंग के द्वारा आपको मिलता रहे। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए, लाइक करने से मुझे प्रोत्साहन मिलेगी ताकि मैं और भी वीडियोज इस तरह से रिकॉर्ड करूंगा। Excel में किसी भी तरह की क्यूरी हो तो आप जो है मेरे मुझसे help ले सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है double eight two six eight two eight zero nine three. या फिर आप चाहते हैं मेरे साथ लाइव सीखना, ये तो रिकॉर्डेड सेशन यूट्यूब पे मैंने कुछ प्रमोशन डाल रखे हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि आप मेरे साथ सीखें, मैं आपको ट्रेनिंग दूं, तो आप हमारी ऑनलाइन लाइव क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमारे डी वी डी परचेज कर सकते हैं। इन सब के लिए आप मेरी website I P T India dot com visit कीजिए, यहाँ पे आपको सारी की सारी information मिल जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि कि किस तरीके से मैं ऑनलाइन क्लास लूंगा तो मेरे डिस्क्रिप्शन में देखिए, मैंने एक वीडियो का लिंक दे रखा है कि how can join the online classes from the computer. उस वीडियो के देखिए, आपको पता चल जाएगा कि ऑनलाइन क्लासेस किस तरह से ली जाती है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड कीजिए और कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल कीजिए। Thanks for watching the video, have nice day.